Hello everyone, आज है 7th February और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Indian Oil Corporation के बारे में 180 रुपे से भी जादा ये share trade कर रहा है आज ऐसा दिन था कि 190 रुपे से भी उपन निकल चुका था लेकिन बाद में थोड़ा बहुत correction बना लेकिन फिर भी 1% की तेजी पर close हुआ पिछले एक महिने में अगर आप देखो तो 40% से भी जादा का ग्रोथ है यहाँ पर देकिन सरकारी कंपनियों में अगर आप देखोगे तो शांदार पैसा बन रहा है एक महिने में Indian Oil Corporation में 40% का ग्रोथ है एक साल में 135% का ग्रोथ है लेकिन अगर आप देखो कि तो तीजी आई है वो नवेंबर से बनी है 90 रुपे का शेर था नवेंबर में और तब से लेकर अब तक 2 गुना पैसा यहाँ पर बन चुका है तीन महिनों के अंदर और यह सिर्फ Indian Oil की ही बात नहीं है सेम चीज BPCL के साथ भी है एक महिने में 33% का ग्रोथ है और पिछले तीन महिने में यहाँ पर भी पैसा ओलमोस्ट डबल हो चुका है BPCL में सेम चीज HPCL को लेकर भी है एक महिने में यहाँ पर भी 22% का ग्रोथ है और पिछले तीन महिने में अगर आप देखोगे November से लेकर अब तक तो यहाँ पर भी पैसा डबल हो चुका है 245 रुपय का शेयर था वहाँ से बड़ी रफ्तार पकड़ी है तो शांदार तीजी कह सकते हैं कि देखने को मिल रही है और वाई सब आज अगर आप देखोगे तो जो हमारे PM है उन्होंने पार्लामेंट में खड़े होकर PSU की काफी ज़ादा तारीफ करी है और कहा है कि आने वाले टाइम में भी PSU में अच्छा खासा पैसा बनने वाला है LIC का भी उन्होंने एक्जामपल दिया था यहाँ पर और Indian Oil तो खुब पैसा बना ही रहा है यहाँ पर जो short term में इसको थोड़ा बहुत परिशान करने वाला जो चीज रहेगा वो यह होगी कि एक शायद profit taking आ सकती है क्योंकि अल्डरी बहुत ज़ादा दोड़ चुका है दूसरी चीज यह है कि election से पहले कई बार साथ देखने को मिला है कि government जो है वो पेट्रोल डीजल के जो दाम है उसको कम करती है अगर ऐसा किया तो इनके margin पर थोड़ा बहुत असर ज़रूर पड़ेगा लेकिन कुछ positive चीज भी है वो यह है कि Russian crude जो है वो oil सस्ता होने वाला है तो already इस अभी अगर आप देखोगे तो oil company अच्छा खासा margin कमा रही है अगर और सस्ता होगा और petrol डीजल के दाम अगर कम नहीं होंगे तो कहीं न कहीं और ज़्यादा margin यह कमाते हुए नज़र आएंगे यहाँ पर आने वाले दिनों में देखो ऐसा नहीं कि जब 30 है यह तब मैं बात कर रहा हूँ अगर आप चैनल को regular follow करते हो तो कई सारे वीडियों से मेरे इन company के उपर चाहे वो Indian oil हो चाहे वो ONGCB क्यों ना हो या फिर चाहे वो BPCL ही क्यों ना हो हर बार मैंने एक ही चीज़ कही है खरीदो और भूल जाओ हर साल आपको अच्छा खासा यहाँ पर dividend मिलेगा और जब सस्ता मिले तब तो बहतरीन मौके बनेंगे और यह मैं कई बार बोल चुका हूँ अगर आप देखोगे तो अभी Indian oil 5 साल के सबसे highest price पर है और even maximum जो इसका price है वो अभी ही है तो काफी बड़ी तेजी कह सकते हैं कि यहाँ पर देखने को मिल रही है company का अगर valuation देखा जाए तो जो P ratio है वो 5 का है जो कि अभी भी कम है sector P 22 के मुकाबले तो valuation के हिसाब से यह कोई महगा नहीं लग रहा है 40% analyst कहते हैं कि खरीदारी करो financials अगर आप इनके देखोगे तो काफी अच्छा है आप देखें December quarter के वी जो number आए है revenue बहुत अच्छा है आप मनलब देखने को मिले हैं 2,00,00 करोड से भी जादा का revenue रहा है और 9,000 करोड से भी जादा का profit है तो देखें जब से यहां पर Russian crude import करा जा रहा है कहीं न कहीं कह सकते हैं कि margin बहतर हुए हैं इनके और दूसरी बात जो दाम है वो बढ़ी रहे हैं जो petrol diesel के कहलो दाम वो बढ़ी रहे हैं आने वाले टाइम में अगर मान लिजे कि election को ध्यान में रखते हुए अगर government दाम कम करती भी है तो वो temporary तोर पर उनको थोड़ा बहुत जटका लगेगा लेकिन long term के लिहास से अगर मैं बात करूँ तो मुझे यह company अच्छी लगती है और Indian oil कुछ जादा ही पसंदा रही है reason यह है कि Indian oil को आप सिर्फ और सिर्फ petrol diesel तक सीमित नहीं कह सकते है यह company gas में भी है इसके अलावा EV को लेकर अगर आप देखोगे तो company ने अपना बहुत बड़ा allocation electric charging station को setup करने में भी करा है इसके अलावा green hydrogen को लेकर भी company setup कर रही है तो जो alternative fuel resources है वहाँ पर company heavily invest भी कर रही है share holding के बारे में देखे तो promoter के पास यहाँ पर 51.50% का stake है promoter कौन है? government है यहाँ पर सरकारी company है 1.75% mutual fund के पास है, 8.29% domestic के पास है Files के पास 8.85% का stake है retail और अधर की मिलाकर 29.62% की holding देखने को मिल रही है जिन में से retail investor 4.71% पर है other parties 24.91% को stake लेकर यहाँ पर बैठे हुए है देखे company खराब नहीं है अच्छी company है यह और जहां तक बात करी जाए तो इस company में Indian oil में ONGC की भी बहुत बड़ी हिस्दार है यह जो other parties में बहुत बड़ी quantity देख रहे हो उन में से को NGC भी है यहाँ पर तो देखे यहाँ पर overall तो मैं एक ही चीज़ कहूँगा Indian oil corporation को लेकर 185 रूपए के आसपर straight कर रहा है शांदार तीजी बनी है लेकिन अभी जिस level पर बैठा है मेरे हिसाब से यहाँ से थोड़ सा risk जादा रहेगा क्योंकि जिस तरीके से हम देख रहे है कि बहुत था तीजी अब बनने के बाद थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल रही है जैसे कि आज हमने NHPC में correction देखा SJVN में correction देखा उससे पहले हम correction IRFC और RVNL जैसे कंपनी में देख चुके हैं एक बहतरीन रफ्तार के बाद तो मुझे रहता है कि बहुत जल्दी corrections अब oil companyों में भी देखने को मिल सकता है जैसे कि आज BPCL का अगर हम देखेंगे तो आज यहाँ पर तीजी नहीं थी सेम चीज HPCL में अगर आप देखोगे कि जो मौके हैं वो आपको यहाँ पर ढूंडेने चाहिए company बुरी नहीं है long term के लिहाँ से मुझे company अच्छी लगती है लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि short term में कुछ-कुछ चीजे इनको परेशान कर सकती है और वो elections को लेकर हो सकती है और अगर announcement कुछ हो जाती पेट्रोल डिजल के दाम कम करने को लेकर तो कहिने के margin पर temporary असर पड़ेगा कि ये चीज़ हमें हर बार देखने को मिलती है कि election से पहले दाम कम होते लेकिन election खतम होने के बाद दाम बढ़ जाते है ठीक है तो वो भी चीज़ आपको यहाँ बढ़ देखने को मिलेगी तो इतना ही कहोंगा company खराब नहीं है अच्छी company है और अच्छा खासा dividend pay करने वाली company है हर साल pay करती है आगे भी pay करती ही रहेगी तो आप इसके उपर नजर रख सकते हैं और सिर्फ यही नहीं इसके अलावा ONGC भी मुझे अच्छी लगती है यह company तो यहाँ पर भी अगर आप चाहोँ तो नजर रख सकते हो देखो मैं यह नहीं किर रहा हूँ कि अभी खरीद लो नहीं यहाँ से 10 person का decline आता है उसके बाद buy on dips के मौके आपको यहाँ पर ढूंडने चाहिए क्योंकि मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि corrections देखने को मिलेंगे यहाँ पर क्योंकि already बहुत ज़्या तीजी यह दिखा चुके हैं यह shares जो चीज आपने पहले railway में देखी कि बड़ी तीज़े के बाद correction आया जो चीज आपने पावर में देखी कि बड़ी तीज़े के बाद अभी थोड़े बहुत correction चल रहे है वो यहाँ पर भी आपको देखने को मिल सकती है लेकिन long term outlook positive होगा तो नीचे की तरफ आपको average करने के मौके ढूंटने चाहिए यहाँ पर यही मैं कहूँगा बागी मर्जी आपकी है कोई बाइसल रेकमेंडेशन नहीं है वीडियो को यहीं पेंड करता हूँ पसंद आए हो तो like करें शुरे करें चैनल अगर आप पहले हैं तो please subscribe करें और Indian Oil Corporation के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे comment में लिखतर बता सकते हैं इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि मैं ONGC, HPCL या BPCL के उपर भी एक डिटल वीडियो बनाओ तो comment में इसका भी नाम लिखेगा जितने ज़्यादा comment आई कि उतना जल्दी वुडियो आएका Thank you